नमस्कार दोस्तों निक नॉलेज में आपका स्वागत है दोस्तों आप सभी ने कई बार ट्रेन से यात्रा की होगी यात्रा के दोरान आपने ट्रेन के बाहर और अंदर कई तरह के साइन देखे होंगे जिसमें प्रमुख है ट्रेन के आखरी डिब्बे के पीछे एक्स या क्रॉस का निशान दोस्तों क्या आपने कभी ये सोचा है कि आखिर ट्रेन की लाश्ट पोगी के पीछे ये एक्स या क्रॉस का निशान क्यों बना रहता है शायद आपने गौर किया हो कि भारत में चलने वाली पैसेंजर ट्रेन के पीछे सफेद, लाल या पीले रंग से यह निशान बना होता है यह क्रॉस का निशान सभी सवारी गाड़ियों के अंत में होना पहुत ही जरूरी है यह नियम भारती रेलवे द्वारा बनाया गया है इसके साथ ही आपने देखा होगा कि कई ट्रेनों के पीछे लवी भी लिखा होता है और इसके साथ ही लाल रंग की लाइट भी ब्लिंग करती रहती है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम इन सभी संकेतों के बारे में विस्तार से जानेंगे दोस्तों भारती रेल एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है और एकल सरकारी सौमित वाला विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है यह विश्व का सबसे बड़ा नियोकता है जिसमें 16 लाग से भी अधिक करमचारी कारेरत हैं आम तोर पर भारत में हर दिन करोलों लोग ट्रेन से सफर करते हैं लेकिन वर्तमान में विश्व इस तर पर फैले घातक कोरोना वायरस के कारण लोगडाउन किस्ती बनी हुई है और रेल सेवाएं भी कुछ दिनों के लिए बंद कर दी गई है परन्तु आवश्यक कारणों से 12 माई से 15 विशेश ट्रेनों का संचालन भारती रेलवे त्वारा कुछ नियम वर शर्तों के साथ पुनह प्रारंब किया जा रहा है तो चलिए जानते हैं ट्रेन की लाश्ट भोगी पर बने इन सभी संकेतों के बारे में दोस्तों ट्रेन में सभी डिब्बे एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं ऐसे में अगर इनके जुडाव में कोई खामी निकल गई तो ट्रेन के कई डिब्बे ट्रेन से निकल के पीछे चूट सकते हैं ट्रेन का सफर काफी लंबा होता है और अगर ट्रेन के कई डिब्बे पीजे छूट गए तो भी ट्रेन राइवर को पता नहीं चल पाएगा ऐसी इस्थिति में दूसरी गाड़ी को उस लाइन पर जाने की परमिशन नहीं दी जाती है इस वज़े से ट्रेन के लाश डिब्बे में एक्स का निशान बनाया जाता है ताकि ट्रेन के करमचारियों को पता चल सके कि पूरी तरह से ट्रेन जा चुकी है या फिर आ चुकी है सभी ट्रेनों में X का निशान अवश्य होता है क्योंकि इसी से पता चलता है कि ट्रेन किसी भी हाथ से का शिकार नहीं हुई है और पूरी ट्रेन एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पर सही सलामत पहुँच चुकी है आपको बता दें कि हर स्टेशन पर ट्रेन कमचारी ट्रेन की चेकिंग करते है X का चिन बोगी के पीछे बहुत ही बड़े आकार में बनाया जाता है ताकि दिन के वक्त यह दूर से भी आसानी से दिख जाए आम तोर पर यह निशान लाल, सफेद या फिर पीले रंग से बनाया जाता है X के निशान के नीचे या अगल बगल में बिजली का एक लैम भी जरूर होता है जिसमें लाल रंग की लाइट हर पास सकिंड में जलती बुश्ती रहती है पहले के समय में यह लैम तेल से चलाया जाता था लेकिन आज कल यह लैम बिजली से चलता है रात के समय X का निशान तो दिखेगा नहीं इसलिए आखरी डिब्बे पर यह लाल रंग की लाइट वाला यह लैम लगाया जाता है लाल रंग की चमकीली ब्लिंग करती हुई लाइट ट्रेक पर काम करने वाले करमचारियों को निर्देश देती है कि ट्रेन उस जगे से पूरी तरह निकल चुकी है जहां वे काम कर रहे होते हैं कई बार खराब मौसम और गने कोहरे में ट्रेन को साफ देखा जाना काफी मुश्किल होता है ऐसे सिति में ये लाइट करमचारियों को काफी मदद करती है इसके साथ ही ये लाइट पीछे से आ रही ट्रेन के लिए भी इशारा करती है कि उसके आगे एक और ट्रेन है के लिए भी इस्तिमाल किया जाता है इसलिए ट्रेनों की लाश्ट बोगी पर लगे लैंब में रेड लाइट का यूज किया जाता है ताकि राज के अंधिरे में भी इसे दूर से ही आसानी से देखा जा सके अब आप जानी गए होंगे कि ट्रेन के पीछे X का निशान और रेड लाइट क्यों होते हैं इन सब के अलावा ट्रेन के लाश डिब्बे में एक साइन बोर्ट भी होता है जिसकर LV लिखा होता है जिसका फुल्पाम होता है लाश डिब्बा यानी रेल गाड़ी का आखरी डिब्बा X के निशान के साइसाथ LV रेलवे करमचारियों को इस बारे में सुझित करता है कि वरहेल का आखरी डिब्बा यानी लाश डिब्बा है अगर स्टेशन पर पहुचने वाली ट्रेन में X निशान वाला डिब्बा या LV लिखा हुआ वाला डिब्बा नहीं दिखाई देता है तो इसका मतलब यह हुआ कि ट्रेन पिछले स्टेशन से पूरी नहीं आई है और ट्रेन के कुछ डिब्बे ट्रेन से अलग होकर पीछे रह गए हैं या दुर घटना ग्रस्त हो गए हैं ऐसी सिती में रेलवे करमचारी आपात कारीन कारवाही शुरू कर देते हैं ताकि किसी अन्होनी घटना को समय रहते टाला जा सके दोस्तों अब आप रेलवे के इन महतपूर संगेतों को अच्छी तरह से पहचान चुके हैं उम्मीद है ये जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी ऐसी ही महतपूर रोचक जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल निक नॉलेज को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेर करें साथ ही बेल आइकन भी ब्रेस करें ताकि हमारी सभी वीडियो आप पर ओन टाइम पहुंचती रहें और यदि आपका कोई सुझाओ या प्रशन हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद